हाय एवरीवन, मेरा नाम dr. Neha Joshi है। मैं एक ayurveda चिकित्सक हूँ और आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ नाक से होने वाली ब्लीडिंग के बारे में, यानी कि epistaxis के बारे में। ये ब्लीडिंग क्या होती है, home remedies क्या हैं, ayurveda इस बारे में क्या कहता है, कौन सी चीज़ों में आपको टेंशन लेनी है, कौन सी चीज़ में आपको टेंशन नहीं लेनी है, ये सारी चीज़ें हम डिटेल में आज की वीडियो में बात करेंगे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहली चीज़ तो नाक से ब्लीडिंग होती क्यों है, इस चीज़ को हम समझ लेते हैं। हमारे यहाँ जो आ, हमारे यहाँ नहीं मतलब हम ह्यूमंस में हमारे जो नाक की जो संरचना है, हमारे जो नाक का अंदर वाला हिस्सा है, यहाँ पर जो ब्लड कैपिलरीज होती हैं वो काफ़ी ज़्यादा संख्या में होती है। मतलब अगर हम यहाँ स्किन की बात करें, यहाँ पर अगर नंबर ऑफ़ कैपिलरीज दस हैं, एग्जाम्पल के लिए बता रही हूँ, दस नहीं होती हैं, बहुत ज़्यादा होती हैं, लेकिन सिर्फ समझने के लिए यहाँ पर अगर दस हैं तो हमारे नाक के अंदर ये वाला जो हिस्सा होता है, यहाँ पर जो कैपिलरीज होती हैं वो सौ होती हैं। ठीक है, यहाँ पर दस हैं तो नाक के अंदर सौ हैं, यानी कि ऑलमोस्ट टेन गुना ज़्यादा संख्या में कैपिलरीज होती हैं। इतनी ज़्यादा संख्या में कैपिलरीज होती है और उसके ऊपर की जो कवरिंग होती है, ठीक है, जो उसको प्रोटेक्ट करने का काम करती है, जो उसको म्यूकस प्रदान करने का काम करती है, जहाँ से सिक्रेशन बाहर निकलते हैं, वो वाली जो लेयर है, उसकी जो कवरिंग है वो बहुत ही ज़्यादा पतली होती है। इतनी ज़्यादा संख्या में कैपिलरीज होने के कारण और जो प्रोटेक्टिव लेयर है वो बहुत ही कम या बिल्कुल नहीं के बराबर होने के कारण ये जो कैपिलरीज होती हैं बहुत ही आसानी के साथ में किसी भी कारण से रप्चर हो सकती है। जैसे ही रप्चर होती है वैसे ही आपको ब्लीडिंग हो जाती है। तो यहाँ जब आपने फिजियोलॉजी समझ ली तो पहली बात तो आपको ये जान लेना है कि यदि कभी कभार किसी कारण से, किसी भी एक्स वाई जेड कारण से, ज़्यादा गुस्से की वजह से, नाक में हल्की सी चोट लग जाने की वजह से, टेम्परेचर के कारण, थकावट हो जाने के कारण, यदि कभी कभी कभार किसी को नोज़ ब्लीडिंग हो जाए, नाक से थोड़ा सा खून निकले, तो आपको बहुत ज़्यादा टेंशन करने की ज़रूरत नहीं है। ये एक नॉर्मल बात है, हर दूसरे या तीसरे इंसान को कभी कभार ऐसा होता है, इसमें आपको परेशान होने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। क्या होता है, हमारे दिमाग में खून के लिए एक जो साइकोलॉजिकल फियर है वो बहुत ज़्यादा है। जब भी कहीं से भी खून निकलने लगता है, चाहे वो यूरिन के थ्रू खून निकले, चाहे वो स्टूल के थ्रू खून निकले, मुंह से कभी कभार खून आ जाए, बलगम में खून आ जाए, नाक से खून आ जाए, तो हम बहुत ज़्यादा घबरा जाते हैं। एकदम से जो आपकी डिसीज़ का लेवल है उसको इतना बढ़ा देते हैं। मतलब नॉर्मली आप सोचोगे आप हेल्दी हो, हेल्दी हो, हेल्दी हो, और एकदम से आपको नोज ब्लीडिंग हुई तो आप सोचोगे अरे यार मैं तो बहुत बीमार हूँ, है ना। जो हमारा हेल्दी और बीमारी के बीच का जो डिफरेंस है वो एकदम से बढ़ जाता है खून का नाम सुनते ही। तो यहाँ आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, नोज ब्लीडिंग एक कॉमन चीज़ है, हो जाती है, कोई बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, कारण आपने समझ लिया, बीमारी कोई भी हो कारण हमेशा यही रहता है कि वहाँ पर जो कैपिलरीज हैं उनकी संख्या ज़्यादा है और जो उनकी प्रोटेक्टिव लेयर है वो नहीं है, इसकी वजह से वो ब्लीडिंग वहाँ से हो जाती है। अब थोड़ा सा और हम इसको आगे बढ़ते हैं।
अगर मैं ayurveda के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो नोज ब्लीडिंग होना रक्त पित्त की कैटेगरी के अंदर आता है। ayurveda में एक डिसीज का वर्णन किया गया है रक्त पित्त, जिसमें आपका जो रक्त होता है, जो ब्लड होता है, वो पित्त की मात्रा उसमें बढ़ जाती है। पित्त जो वात पित्त कफ होता है उसी में से एक चीज़ है पित्त। आप लोग कई बार जो लोग पुराने वीडियोस मेरा देख रहे हैं उनको पता है कि शरीर के अंदर त्रिदोष होते हैं, वात पित्त और कफ। उसमें से जब पित्त आपके शरीर में बढ़ जाता है और वो रक्त के साथ में मिल जाता है, ऐसी कंडीशन में आपको नोज ब्लीडिंग हो सकती है। मॉडर्न के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो हाई टेम्परेचर होने के कारण, नोज़ के अंदर इन्फेक्शन होने के कारण, ब्लड प्रेशर होने के कारण आपको नोज़ ब्लीडिंग हो सकती है। अब यदि नोज़ ब्लीडिंग हो जाती है, किसी को आप देखते हो कि किसी को नाक से खून निकल रहा है, तो आपको करना क्या है? पहले हाँ, एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, यहाँ मेरे दिमाग से स्लिप हो गई कि जो नोज़ ब्लीडिंग की समस्या होती है, नाक से खून आने की जो समस्या होती है, वो छोटे बच्चों में ज़्यादा होती है। 10-11 साल तक की एज तक के जो बच्चे हैं, जो ज़्यादा खेल कूद करते हैं, मस्ती करते हैं, बाहर घूमते हैं, धूप में जाके खेलते हैं, उन लोगों को नोज़ ब्लीडिंग की समस्या ज़्यादा होती है। फिर ओल्ड एज के लोग, जिनके शरीर की इम्यूनिटी पावर, जिनके शरीर की प्रोटेक्टिव पावर बहुत ज़्यादा कम हो जाती है, उनको भी नोज़ ब्लीडिंग ज़्यादा होती है। अडल्ट की कंडीशन में नोज़ ब्लीडिंग बहुत ही रेयरली होती है और अगर हो भी जाती है तो उसका कोई स्पेसिफिक रीज़न होता है, जैसे हाई टेम्परेचर है, इस वजह से कई बार नोज़ ब्लीडिंग हो जाती है। अब यदि आपको नोज़ ब्लीडिंग है तो करना क्या है, एक चीज़ समझ लो। सबसे पहली चीज़, घबराना नहीं है। सबसे पहला इंपॉर्टेंट चीज़ ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मुझे अच्छे से याद है, मैं छोटी थी जब, तो एक बार मैं ट्रेन में ट्रैवल कर रही थी और वहाँ पर मुझे अचानक से नोज़ ब्लीडिंग हो गई। मैं अपने पेरेंट्स के साथ में थी और नोज़ ब्लीडिंग के कारण केवल मेरे पेरेंट्स ही नहीं, बाकी के और लोग भी काफ़ी ज़्यादा परेशान। हाँ, मैं आपको जो पुराना किस्सा बता रही थी उसमें कुछ ऐसा हुआ कि जब ट्रैवल ट्रैवल करने के दौरान मेरे को नोज़ ब्लीडिंग हो गई तो मेरे साथ साथ घर वाले लोग भी बहुत पैनिक में हो गए और साथ वाले लोग बड़े पैनिक में हो गए जितने भी थे। उन्होंने कि बच्चे को खून जा रहा है, खून जा रहा है, उन्होंने बिस्तर पे लिटा दिया, मतलब बर्थ पे लिटा दिया, हवा करने लगे, ध्यान देने लगे। बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो पैनिक की कंडीशन में हो जाती हैं। तो पहली चीज़ तो एक चीज़ ध्यान रखो, जो गलती उस टाइम मेरे पेरेंट्स ने करी थी वो आप लोगों को नहीं करनी है। आप लोगों को काम रहना, शांति में बनाए रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। काम इसलिए आपको और रहना है क्योंकि जो नोज़ ब्लीडिंग होती है वो पेन लेस ब्लीडिंग होती है, यानी कि इस कंडीशन में आपका जो बच्चा है या आपके घर के जो बुज़ुर्ग हैं उन्हें किसी भी प्रकार का कोई दर्द नहीं हो रहा। कई बार जब तक नोज़ से ब्लड निकलता निकलता यहाँ तक पहुँच नहीं जाता है ना, और इंसान इसको ऐसे देखता है कि क्या निकल रहा है, तब तक इंसान को पता भी नहीं चलता कि नोज़ ब्लीडिंग है। ये इतना पेनलेस होता है, किसी भी प्रकार का कोई दर्द नहीं होता, तो आपको अननेसेसरी टेंशन करने की ज़रूरत नहीं है।
ठीक है। अब इसके ट्रीटमेंट जो मैं आपको बता रही थी, पहला चीज़ तो हो गया कि शांति बनाए रखना बहुत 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 ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक। दूसरे नंबर की बात, यदि नोज़ ब्लीडिंग हो जाती है तो लोग क्या करते हैं, लिटा देते हैं और सिर पीछे करवा देते हैं, है ना, कि पीछे हो जाए। तो उनको ऐसा लगता है, जनरली ये सोचते हैं लोग कि जो नाक से खून बाहर निकल रहा है वो वापस अंदर चला जाएगा। देखिए, नाक से जब खून वापस अंदर जाएगा, मान लो मुझे यहाँ से ब्लड निकल रहा है और मैं अपना सिर पीछे कर लूँ, तो ये जो ब्लड है वो ग्रेविटी के कारण अंदर चला जाएगा, ऊपर जाएगा। लेकिन अब जो कैपिलरीज हैं वो तो बहुत बारीक होती है, तो वो उसमें नहीं जाएगा, वो नेज़ल कैविटी यानी कि जो नाक के अंदर का हिस्सा होता है जो कि वायु की सप्लाई के लिए होता है, जिसको हम साइनस भी बोल सकते हैं, नेज़ल कैविटी बोल सकते हैं, जहाँ पर ऑक्सीजन का और बाकी सारी चीज़ों का आदान प्रदान चलता रहता है, वहाँ पर ब्लड भर जाएगा। और यहाँ अंदर जाने के बाद, नोज़ के इस हिस्से में ब्लड जाने के बाद में यदि ब्लड क्लॉट कर जाता है, क्योंकि क्लॉट तो करना ही है, क्लॉट का मतलब होता है खून का थक्का जमना, खून का जो थक्का जमेगा ये आपको लॉन्ग टर्म में, अगली बार में, अगले तीन चार दिनों तक सांस लेने में प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। हो सकता है आपको सर्दी जुकाम भी हो जाए, हो सकता है आपको सीवियर डिस्निया, डिस्निया मतलब बहुत ज़्यादा सांस लेने में दिक्कत का होना, ये सारे सिम्टम्स भी आ सकते हैं। तो ये गलती नहीं करनी है, खून यदि बाहर निकल रहा है तो उसको वापस अंदर ले जाने की कोशिश नहीं करनी है। यदि बच्चे को या किसी भी व्यक्ति को नोज़ ब्लीडिंग होती है तो ऐसी कंडीशन में आपको, यदि आप उसको लिटा रहे हो, ठीक है, जैसे कई बार चक्कर आने लगे, घबराहट होने लगी, तो आप उसको लिटा दो बच्चे को या जो भी व्यक्ति उसको आप लिटा दो, लेकिन आपको सिर के नीचे एक हल्का सा तकिया रख देना है और तकिया रखने के बाद सिर को ऐसे थोड़ा सा 45 डिग्री के एंगल से टिल्ट करना है। जैसे मान लो मैं ऐसे लेटी हुई हूँ और यहाँ पे आपने तकिया रख दिया तो सिर थोड़ा ऊपर हो जाएगा। ऊपर करने के बाद में उसको ऐसा टिल्ट कर देना है। उससे क्या होगा, नाक से निकलने वाला जो खून है वो ऐसे ऐसे करते हुए नीचे बह जाएगा, यहाँ से निकलेगा ग्रेविटी के कारण और नोज के इस हिस्से से होते होते नीचे बह जाएगा, ठीक है। ये हुई पहली चीज़। यदि बच्चा बहुत ज़्यादा घबरा रहा है और उसको ब्लड देखने की वजह से चक्कर आ रहे हैं, क्या होता है, ब्लड की एक टेंडेंसी होती है, ज़्यादातर लोग ब्लड को सहन भी नहीं कर पाते, एक ब्लड की बूंद देखने से भी लोगों को चक्कर आ जाते हैं। तो यदि ऐसी कोई कंडीशन डेवलप हो रही हो तो आप उसको लिटा दीजिए, सिर के नीचे और तकिया रख देना है और गर्दन को थोड़ा सा टिल्ट कर देना है, थोड़ा सा टेढ़ा कर देना है, जिससे कि जो खून है वो वापस नाक में नहीं जाए, बाहर निकले, ठीक है। यदि व्यक्ति होश में है, समझदार है, तो उसको आपको बैठाल देना है और बैठालने के बाद में नाक के इस हिस्से को जोर से बंद कर देना है, ठीक है। ऐसे बंद कर दोगे, सिंपल सी चीज़ है, कहीं से भी जब खून निकलता है, अगर मान लो आपको यहाँ से खून निकल रहा है तो यहाँ पर आप दबा दोगे तो भी खून निकलना बंद हो जाएगा, सिंपल सी चीज़ होती है। तो यदि आपने नोज़ को इस तरीके से बंद कर दिया तो नाक से निकलने वाला खून है वो ऑटोमेटिकली क्लॉट कर जाएगा और नाक से निकल खून जो निकल रहा है वो बंद हो जाएगा, ठीक है। दूसरी चीज़ हुई, बैठाल देना है और इस तरीके से बंद रखना है, कभी भी ऐसे पीछे नहीं करना।
हो गया इंपॉर्टेंट चीज़। ये हुआ इमरजेंसी ट्रीटमेंट। ये इमरजेंसी ट्रीटमेंट आपने कर लिया, एक शुरू के आधे घंटे, एक घंटे आप बोल सकते हो, है ना, क्योंकि ऐसा नहीं करना है कि क्लॉट हो गया और आप तुरंत आप उठ के काम करने लगे, आपको रेस्ट करना पड़ेगा, अदरवाइज जहाँ से जो ब्लड वेसल रप्चर हुई है वहीं से वो दोबारा रप्चर हो जाएगी। तो अगले एक घंटे तक के लिए आपको रेस्ट करना बहुत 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 ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। ये चीज़ हो गई। अब इसके थोड़ा आगे बढ़ते हैं। यदि आपको ये प्रॉब्लम बार बार होती है, कई बच्चे होते हैं जिनको हर दूसरे दिन नाक नाक से खून निकलने लगता है, या बड़े लोग भी होते हैं जिनको सुबह सुबह रात में सोकर उठते हैं तो सुबह के टाइम से नाक में थोड़ा सा ब्लड महसूस होता है। कई बार ब्लड की एक आध बूंद दिखाई देती है, कई बार ब्लड की बूंद नहीं दिखाई देती, केवल जब वो नाक अपनी साफ करते हैं नहाते समय या किसी भी तरीके से जब वो नाक साफ करते हैं तो उनको नाक में ब्लड निकलता हुआ या ब्लड का क्लॉट जमा हुआ महसूस होता है। ऐसी कंडीशन में ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है कि इसका मतलब है आपको रक्त पित्त की प्रॉब्लम है, यानी कि आपके शरीर में पित्त बढ़ा हुआ है। इस कंडीशन में आपको क्या करना है कि जब भी आपको ये प्रॉब्लम हो रही हो तो आप कुछ समय के लिए, अगले 10 दिन के लिए अपने खाने में सभी प्रकार से तीखा खाना, सभी प्रकार से मिर्ची वाले खाने जो कि पित्त को बढ़ाने का काम करते हैं, उनको आपको बंद कर देना है, ठीक है। पहली चीज़ हुई। दूसरी चीज़, जो बढ़ा हुआ पित्त है उसको ख़त्म करने के लिए, उसको कम करने के लिए आपको धनिए का प्रयोग करवाना है। मैंने अपने कई पुराने वीडियोस में बताया है कि धनिया जो होता है वो पित्त शामक होता है। पित्त का शमन करने के लिए धनिया सर्वश्रेष्ठ बोला गया है। तो अगले 10 दिनों के लिए सुबह शाम यदि आपके पास ताज़ा धनिया अवेलेबल है तो एक एक चम्मच की मात्रा में धनिए का रस निकाल कर दिन में 2 बार सुबह शाम खाना खाने से पहले या बाद में आप प्रयोग कर सकते हैं। पीने के लिए देना है इसको, ठीक है। यदि ताज़ा धनिया अवेलेबल नहीं है, ऐसी कंडीशन में आप क्या करें, एक चम्मच धनिए का पाउडर या फिर खड़ा धनिया एक गिलास पानी में छोड़ दीजिए। एक गिलास पानी लिया, उसमें एक चम्मच धनिया डाल दीजिए। अगले 7-8 घंटे तक उसको रखा रहने दीजिए। 8 घंटे में वो पूरा धनिया गल जाएगा। इस कंडीशन में उसको अच्छे से हाथ से या चम्मच से मसल लीजिए, जिससे वो पूरा धनिया पानी में घुल जाए। उसके बाद छान करके दिन में 1 या 2 बार ज़रूरत के हिसाब से 3 बार भी प्रयोग कर सकते हैं। यदि बहुत ज़्यादा गर्मी शरीर में महसूस हो रही है तो दिन में 3 बार भी आप ले सकते हैं। दिन में 2 बार, 3 बार, 1 बार ज़रूरत के हिसाब से आपको ये धनिए का पानी पीना है, ठीक है। 3 बार से ज़्यादा नहीं लीजिएगा, अदरवाइज़ पित्त बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा तो भी आपको फिर और दूसरी दिक्कतें हो सकती हैं। तो 1 बार, 2 बार या 3 बार तक आप इसका प्रयोग करें। नॉर्मल चीज़ है, कोई बहुत ज़्यादा बड़ी होम रेमेडी नहीं है, तो आपको कोई डॉक्टर से डायरेक्टली कंसल्ट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। इसके अलावा एक और चीज़ है, वो है चंदन का पानी। यदि नोज़ ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा होती है तो अगले 10 दिनों के लिए आप चंदन का शरबत या चंदन के पानी का प्रयोग करें।
ठीक है। इसके बाद एक और चीज़ मैं लास्ट में बताऊंगी, वो है यदि आपको नाक से खून कुछ ज़्यादा ही निकलता है तो एक बार जब वो नाक में क्लॉट जम जाए, ठीक है, खून बहना बंद हो जाए, उसके बाद दोनों नाक में दो दो बूंद प्याज का रस डाला करिए, ठीक है। एक घंटा हो गया, क्लॉट जम गया, उसके बाद में नाक में दो बूंद प्याज का रस डालिए आप, ठीक है, दो बूंद इस नाक में, दो बूंद इस नाक में। उसके बाद हल्के हाथ से मसलना है, ज़्यादा नहीं करना, ज़्यादा मसलोगे तो जहाँ से रप्चर हुआ था वहीं से दोबारा ब्लीडिंग चालू हो जाएगी। ज़्यादा नहीं करना है, बिल्कुल हल्के हाथ से थोड़ी सी मसाज दो और कोई बात नहीं, फिर उसके बाद कुछ नहीं करना आपको, ठीक है। अगले दिन फिर इसी तरीके से नाक में आपको दो दो बूंद डालने हैं, तीसरे दिन फिर से डालने हैं, तीन दिन के लिए आपको ये प्रयोग करना है। इस तरीके से जो आपकी नाक के अंदर जो भी इन्फेक्शन हो रखा है या नाक के अंदर जो प्रेशर डेवलप हो रखा है या फिर जो कैपिलरीज हैं वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो गई हैं, तो उनको थोड़ी सी ताकत मिलेगी और जो ये जो ये आपकी प्रॉब्लम है नोज़ ब्लीडिंग होने की वो नहीं होगी। लास्ट में एक बात मैं आपको बताऊंगी कि कई बार बहुत बड़ी सीरियस कंडीशन में भी, जैसे कि ब्रेन ट्यूमर है, नेज़ल पॉलिप है, बहुत बड़ा नाक के अंदर नेज़ल पॉलिप डेवलप हो गया है, सीवियर साइनोसाइटिस है, सीवियर, छोटी मोटी नहीं, सीवियर साइनोसाइटिस है, बहुत ज़्यादा बीपी बढ़ा हुआ है, छोटा मोटा बीपी बढ़ा हुआ नहीं है, अच्छा खासा 200-250 के ऊपर बीपी पहुंच रहा है, ठीक है। पोर्टल हाइपरटेंशन बहुत ज़्यादा है, यानी कि पेट के अंदर का जो ब्लड प्रेशर होता है वो काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। स्प्लीनोमेगैली यानी कि स्प्लीन की साइज़ का बढ़ना, लिवर की साइज़ का बढ़ना, हिपेटोमेगैली और ट्यूबरकुलोसिस, ऐसी गंभीर बीमारियों में भी नोज़ ब्लीडिंग हो सकती है, ठीक है। यदि नोज़ ब्लीडिंग आपको बहुत ज़्यादा है, जो मैंने प्रिकॉशन बताए उससे भी नहीं रुक रही है और बार बार हो रही है, यानी कि सुबह ब्लीडिंग हुई, आपने नाक बंद करके रखा, सारे प्रिकॉशन लिए, कंट्रोल हो गई, उसके बाद एक घंटे बाद, दो घंटे बाद फिर से आपको ब्लीडिंग चालू हो गई, यदि ऐसी कंडीशन डेवलप हो रही है तो आपको बिल्कुल भी घर में रेस्ट नहीं करना है, तुरंत जाकर हॉस्पिटल में एडमिट होना है और अपना प्रॉपर चेकअप करवाना है। <clears throat> मैंने यहाँ पर जो आपको home remedies बताई हैं, जो आपको जानकारी दी है, वो जनरल कंडीशन के लिए है, ठीक है। हल्की ब्लीडिंग, कभी कभार नोज़ ब्लीडिंग, गर्मी की वजह से नोज़ ब्लीडिंग, ऐसी वाली जो कंडीशन होती है ना उसके लिए बताई है। अब ब्रेन ट्यूमर में आपको ये नहीं करना है, क्यों? क्योंकि वहाँ पर आपको ट्यूमर का इलाज लेना है। ट्यूबरक्लोसिस में ब्लीडिंग हो रही है तो आपको ब्लीडिंग नहीं रोकना है, आपको ट्यूबरक्लोसिस को ठीक करना है। ये होता है कि जो आपका मेन रीज़न है उसको ठीक करना है, ठीक है। ये सारी चीज़ें आप ध्यान रखते हुए ही ट्रीटमेंट करिएगा। कई बार बड़ी दिक्कत हो जाती है, लोग मेरा आधा अधूरा वीडियो देखकर ट्रीटमेंट स्टार्ट कर देते हैं, उसके बाद फिर उनको कॉम्प्लिकेशन डेवलप होते हैं या फिर उनका जो इलाज जो वो लेना चाह रहे थे वो प्रॉपर नहीं हो पाता और फिर बाद में वो दोष मेरे को देते हैं। तो प्लीज़ इस चीज़ का ध्यान रखिए, वीडियो पूरा देखकर ही आप ट्रीटमेंट करिए, अपनी कंडीशन को समझने का प्रयास करिए, उसके हिसाब से ही आपको ट्रीटमेंट लेना है, ठीक है। चलो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक के लिए stay healthy and be happy. Good bye.